Hi friends, welcome to TARGET JSSC. तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये झारखंड उत्पाद सिपाही 2019 का पेपर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सीरीज। ये इसमें हम आपको बताएंगे झारखंड का जो 60 क्वेश्चन जीके का पूछा गया था, उसी क्वेश्चन का हम यहाँ पर SOLUTION आपको देने वाले हैं, उसी को एनालिसिस करेंगे। साथ ही जितना हो सकेगा अधिक से अधिक क्वेश्चनों को हम यहाँ पर अटेम्प्ट करने की भी कोशिश करेंगे। और यहाँ से आप समझ सकते हैं कि आपका कितना क्वेश्चन झारखंड का सही होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सीरीज। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को निश्चित ही Subscribe करें, फिर बेल आइकन पे जरूर प्रेस करें, जिससे कि हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको आसानी से प्राप्त हो सके। तो ये जो क्वेश्चन का ये जो PDF है, ये हमारे पुरुषोत्तम बलियासी वाले भाई ने जो है प्रोवाइड करवाया है। तो ये जो है आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसके लिए मैं उनको धन्यवाद करता हूँ, थैंक्स करता हूँ। तो चलिए यहाँ पर देख सकते हैं जो कि हमारा पहला प्रश्न है, थोड़ा इसको स्लाइड करना होगा। तो यहाँ पर देखिए J E G R E double S, G R A S है ना, तो जी ग्रास का यहाँ पर पूर्ण रूप पूछा है ना, जी ग्रास का पूर्ण रूप पूछा गया है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है ये हम आपको बता देते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है Jharkhand online government receipt accounting system. तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ये, तो ऑप्शन नंबर ये आपका यहाँ पर सही जवाब होगा एक का। चलिए सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं, देश में उत्पादित सामग्री इस्पात, देखिए समग्र इस्पात लिखा गया है, में से झारखंड लगभग कितने प्रतिशत इस्पात का उत्पादन करता है। तो कितने प्रतिशत जो है स्टील का उत्पादन करता है देश भर में झारखंड। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ये आपका सही जवाब हो जाएगा 40 से 50% जो है झारखंड पूरे देश में स्टील का सप्लाई करता है, उत्पादन करता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए 3 नंबर, झारखंड का राज्य पशु है, तो कौन सा है, हाथी है। यहाँ का राज्य पशु कौन सा है, हाथी है। अगला क्वेश्चन 4 नंबर आप देख सकते हैं, विश्व कौशल शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ पर आयोजित किया गया था। देखिए विश्व कौशल शिखर सम्मेलन, इंग्लिश में इसको क्या कहते हैं देख सकते हैं, ग्लोबल स्किल समिट 2019। तो ये जो है आपका कहाँ पर किया गया था, क्वेश्चन नंबर देख सकते हैं जो कि 4 है हमारा। तो 4 का ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, रांची होगा इसका उत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, इन्हें हाल ही में 2019 वर्ष के लिए Laureus sports for good award प्राप्त हुआ है। देखिए किसको जो यहाँ पर 2019 का Laureus sports for good awards दिया गया है, तो ये जो है आपका एक जो है झारखंड में स्थित है एनजीओ युवा ग्रुप, तो उसी को जो है ये अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए 6 नंबर, नवीकरणीय ऊर्जा के विकास के लिए झारखंड में कौन सी एजेंसी की स्थापना की गई है? देखिए नवकरणीय ऊर्जा के लिए, है ना, नवीकरणीय ऊर्जा के लिए झारखंड में कौन सी एजेंसी की स्थापना की गई है? तो ये जो आपका ऑप्शन नंबर सी है, है ना, ज्रेडा, तो ये जो है आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, सात नंबर, दिसंबर 2018 में झारखंड ने मुख्यमंत्री कृषि योजना के अंतर्गत रुपए की योजना कृषकों की सहायता करने के लिए घोषणा की है। तो यहाँ पर 2250 करोड़, कितना? 2250 करोड़ रुपया जो है मुख्यमंत्री कृषि योजना के अंतर्गत आवंटित किया गया है किसानों की सहायता के लिए। क्वेश्चन नंबर एट देख सकते हैं, झारखंड की दामोदर नदी का उद्गम स्थल। तो ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, आप लोगों को आना ही चाहिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लातेहार छोटा नागपुर पठार। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन, खिलाड़ियों को उनके खेलों के अनुसार बेमेल जोड़े की पहचान करती। यहाँ पर जो खिलाड़ी के दिए गए हैं और उनके खेल भी दिए गए हैं, तो ये जो है कौन सा इसमें से कथन जो है गलत है ये आपको बताना है। दीपिका कुमारी देख सकते हैं तीरंदाजी से सही है, महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट से सही है, और वहीं देखिए option number D Jaipal Singh Munda सभी जानते हैं हॉकी से है, लेकिन ऑप्शन नंबर जो सी है प्रतिभा कुमारी ये कुश्ती से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर आपका right answer option number C हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, निम्न में से एक ने 2010 के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता है। तो दीपिका कुमारी ने 2010 में राष्ट्रमंडल खेल में स्वर्ण पदक हासिल किया था तीरंदाजी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख सकते हैं यहाँ पर, यह पर मुख्यतः अविवाहित जनजातियां बालिकाओं द्वारा उत्तम उर्वरता और परिवार की खातिर मनाया जाता है। तो ये जो कर्मा जो पर्व होता है कर्मा, ये जो है अविवाहित बालिकाओं लड़कियों द्वारा ये मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर ये यहाँ पर आपका ग्यारह का सही होगा। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर जो बारह दिया गया है, ये क्वेश्चन थोड़ा मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है ठीक से, ये इसका जवाब क्या होगा, तो इसको आप खुद से देखें एक बार। क्वेश्चन जो है मैं पढ़ देता हूँ। गांव का पुजारी मिट्टी के तीन पात्र लेता है और उन्हें ताज़े पानी से भरता है और अगले दिन सवेरे वह मिट्टी के तीन पात्रों को देखता है जिनमें पानी का स्तर घट गया है। यदि पानी का स्तर घट गया है तो जो है वर्षा का जो है अकाल की भविष्यवाणी होगा, और अगर पानी का स्तर समान है, मतलब जितना पानी था उतना ही पानी अगर उसमें है तो उत्तम वर्षा का संकेत समझता है। तो ये कौन सा पर्व के दौरान किया जाता है ये आपको यहाँ पर बताना था क्वेश्चन नंबर बारह में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए जो कि दिया गया है सरदारी आंदोलन।
निम्न कारण से हुआ था। तो ये जो है आपका ऑप्शन नंबर बी और सी, यहाँ पर दोनों जवाब जो दिए गए हैं बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो यहाँ पर आपका सही जो उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, बी एवं सी। बेगारी है ना लागू किए जाने के विरुद्ध में कृषि कृषक असंतोष और बिचौलियों द्वारा गैर कानूनी ढंग से किराए में वृद्धि। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं चौदह नंबर जो कि हमारा है, ताना भगत आंदोलन कब शुरू हुआ था? ये 1914 में हुआ था। कब? 1914 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, पहला जनजातीय नेता जिसने अंग्रेजों के विरुद्ध हथियार उठाया था, तो ये आपका तिलका मांझी जी थे। जो तिलका मांझी, इन्होंने ही अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले हथियार उठाया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मैथन बांध निम्न में स्थित है, ये कहाँ पर है? धनबाद में है ना, झारखंड के धनबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, अरुणा मिश्रा एक भारतीय हैं। तो अरुणा मिश्रा जो है एक भारतीय हैं और ये किस चीज़ से रिलेटेड है? तो ये आपके मुक्केबाज से, किससे? मुक्केबाज से रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है एटीन नंबर देखिए, लांस नायक अल्बर्ट एक्का की मृत्यु निम्न युद्ध लड़ते समय हुई थी। तो लांस नायक अल्बर्ट एक्का की मृत्यु कब हुई थी? भारत पाक युद्ध जब हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में, तब इनकी मृत्यु हुई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस नंबर जो कि हमारा झारखंड का वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू है। बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, कार्तिक के महीने काले चंद्रमा के दौरान मनाए जाने वाला कौन सा पर्व है? तो यहाँ पर कार्तिक महीने के दौरान कौन सा पर्व मनाया जाता है? तो ये जो है वंदना पर्व मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, यह एक लोक नृत्य है जिसका निष्पादन विवाह के दौरान दूल्हे के परिवार द्वारा किया जाता है। तो ये जो है कौन सा यहाँ पर लोक नृत्य है जो कि दूल्हे के परिवार द्वारा किया जाता है? तो डमकच, ये जो डमकच है यही आपका ऑप्शन नंबर सी सही जवाब होगा। और बाईस नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्न में से एक भारतीय आर्य भाषा नहीं है, तो कोरवा। कोरवा जो है एक ये भारतीय आर्य भाषा नहीं है। अगला क्वेश्चन, संथाली लिपि ओल चिकी के आविष्कारक कौन है? तो पंडित रघुनाथ मुर्मू, ऑप्शन नंबर ये आपका सही जवाब होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, अबरक की खाने अधिकतर कहाँ स्थित है? तो ये आपका गिरिडीह और कोडरमा, इन दोनों स्थानों पे आपका जो है अबरक की खाने मुख्यतः यहाँ स्थापित की गई हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही उत्तर होगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखिए, 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड का सबसे कम जनसंख्या वाला जिला तो कौन सा है? लोहरदगा है। जनसंख्या से रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी पूछे गए हैं और झारखंड के करंट अफेयर के जो क्वेश्चन थे काफ़ी कम पूछे गए थे, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं 10 से 12 क्वेश्चन झारखंड करंट अफेयर से पूछे गए हैं। अगला जो क्वेश्चन है झारखंड करंट अफेयर से ही है और ये ज़्यादा पुराना करंट अफेयर नहीं, मात्र दो हफ्ते पुराना है आपका ये करंट अफेयर। देख सकते हैं संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा जो है तैयार की गई बहुविमीय निर्धनता सूचांक 2018 रिपोर्ट तथा ऑक्सफोर्ड निर्धनता और मानव विकास पहल झारखंड के बारे में निम्न अभिमत व्यक्त करते हैं। तो यहाँ पर झारखंड ने अधिकतम विकास प्रदर्शित किया है। देखिए कुछ ही दिन पहले आप पेपर में पढ़े होंगे, झारखंड जो है गरीबी को हटाने में भारतवर्ष में सबसे आगे रहा है। तो इसी मामले में संयुक्त राष्ट्र ने भी इसके लिए जो है ये बताया था, सूचांक जारी भी किया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर 27 नंबर देखिए, झारखंड की कृषि अर्थव्यवस्था की विशेषता निम्न प्रकार निम्न द्वारा बताई गई थी। ये जो है यहाँ पर क्या है, यहाँ पर उपयुक्त सभी आपका सही जवाब हो जाएगा। देख सकते हैं पर प्राकृतिक पर निर्भरता, न्यून निवेश है और बी नंबर देखिए मुख्य फसल के रूप में धान एकल फसल है, अपर्याप्त सिंचाई सुविधाएँ तथा लघु और सीमांत जोत क्षेत्र। तो ये जो है सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपके सही हैं। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठाईस नंबर, छऊ नृत्य की तीन शैलियाँ देखने में आती हैं जिनका नामांकन उनके है ना, यहाँ पर क्या होगा थोड़ा कट गया है, मैं उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। जो पीडीएफ हमें प्राप्त हुआ है उसी से यहाँ पर काम चलाना पड़ रहा है। निष्पादन स्थल के अनुरूप किया जाता है। झारखंड में स्थान का नाम क्या है? तो ये जो है आपका सरायकेला, क्या नाम है? सरायकेला। छऊ नृत्य जो है आपका तीन शैली है, जो कि आपका कहाँ से सबसे ज़्यादा जो फेमस है सरायकेला में है। और उनतीस नंबर क्वेश्चन आप देख सकते हैं, तो उनतीस नंबर का उरांव कोमकट है एक, तो यहाँ उरांव कोमकट क्या है ये क्वेश्चन पूछा गया। तो ये क्वेश्चन आपको खुद से करना होगा, इसका उत्तर अभी तक मेरे पास नहीं है। अगला क्वेश्चन थर्टी नंबर देख सकते हैं, झारखंड के इस लोक नृत्य का नाम एक वृक्ष के नाम पर पड़ा है। तो झारखंड के इस लोक नृत्य का नाम देख सकते हैं कर्मा। कर्मा जो है देख सकते हैं करम का एक पेड़ होता है, करम का एक पेड़ होता है, उसी के नाम पर इस पर्व का नाम भी किया गया है। अगला क्वेश्चन थर्टी वन नंबर देखिए, निम्न में से एक चित्रकला की एक शैली नहीं है। तो यहाँ पर चित्रकला की शैली कौन सी नहीं है? तो ये आपका लहसुइया जो है ये चित्रकला का प्रकार नहीं है।
अगला क्वेश्चन देखिए, बत्तीस नंबर, झारखंड भारत के समग्र खनिजों संसाधनों में लगभग का कितना प्रतिशत का स्वामी है, है ना। खनिजों के संसाधन में जो है कितना प्रतिशत का स्वामी है, तो ये आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, यही हम आपको बताते हैं। तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा चालीस परसेंट इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री नंबर, झारखंड में भारत के निम्न का छब्बीस प्रतिशत आरक्षित भंडार है। तो छब्बीस परसेंट जो है क्या है झारखंड में, कोयला है, लोहा है, तांबा है या फिर बॉक्साइड है। तो यहाँ पर देखिए कोयला जो है आप सभी जानते हैं तैंतीस परसेंट है, लोहा जो है उन्नीस परसेंट है उत्पादन जो करता है पूरे भारत भर में, और आपका जो तांबा है ये तैंतीस परसेंट इसका उत्पादन करता है। तो यहाँ जो बचा है आपका बॉक्साइड, ये भी तीस परसेंट करता है, लेकिन इसके आसपास आपको बताना होगा। तो यहाँ पर जो आपका उत्तर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी आपका बॉक्साइड होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए thirty four number, thirty four number क्या देखिए, 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड राज्य की साक्षरता दर क्या है। तो यहाँ पर देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर पूछा गया है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो दिया गया है sixty six point four one मतलब छियासठ पॉइंट चार एक प्रतिशत, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन देखिए, स्थान के आधार पर निम्न में से बेमेल की पहचान करें। तो यहाँ पर देख सकते हैं बेमेल, तो यहाँ जो दिया गया है क्वेश्चन स्थान इसके बारे में नहीं दिया गया है किसी प्रकार का। देखिए दसम जलप्रपात, सगनी जलप्रपात, तो यहाँ पर स्थान नहीं दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देख सकते हैं, झारखंड उत्तर में की सीमाओं से लगा हुआ है, तो ये आपका बिहार से लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर देख सकते हैं, सिंहभूम ट्रस्ट जोन नामक विख्यात एक सौ सड़सठ किलोमीटर के आकार की महत्वपूर्ण खनिजों का भंडार गृह निम्न का पारगमन करता है। तो ये जो है पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला और पश्चिमी सिंहभूम, ये तीनों डिस्ट्रिक्ट करते हैं, इसीलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं अड़तीस नंबर जो कि हमारा है, बोकारो इस्पात संयंत्र के लिए मशहूर है जो एशिया में सबसे बड़ा और निम्न की सहायता से बना है। तो ये सोवियत संघ किसकी सहायता से बना है? सोवियत संघ की सहायता से बना है। अच्छा, सोवियत संघ कहते किसको है? तो रूस को कहते हैं। किसको? रूस को कहते हैं ना। तो ये आपको याद रखना, रूस को ही कहते हैं सोवियत संघ।
अगला क्वेश्चन उनचालीस नंबर देखिए, नीलांबर और पीताम्बर शाह नामक दोनों भाई जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान अंग्रेजों के लिए मुसीबत खड़ी कर दी, है ना, ये जो है किस जनजातीय नेता थे, कौन से जनजाति के नेता थे? तो ये जो है आपके क्वेश्चन नंबर उनचालीस का उत्तर क्या हो जाएगा? डी आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं होगा आपका उत्तर। चालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पत्थर और बीड़ी उत्पादन उद्योग के लिए मशहूर जिला है। तो पत्थर और बीड़ी, तो पाकुड़ जिला जो है आपका पाकुड़। चालीस नंबर का क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन सही है यहाँ पर। इकतालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, लावालोंग वन्य जंतु अभ्यारण्य निम्न के भीतर स्थित। लावालोंग कहाँ पर है? तो ये लावालोंग जो है आपका इकतालीस नंबर का, ये आपका चतरा में स्थित है। कहाँ पर? चतरा डिस्ट्रिक्ट में है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही जवाब होगा आपका। बयालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, झारखंड राज्य निर्माण के बाद से उसमें राष्ट्रपति शासन लागू बार हुआ। देखिए कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है? तो तीन बार हुआ है अभी तक झारखंड में। अगला क्वेश्चन फोर्टी थ्री नंबर देख सकते हैं, झारखंड राज्य का कृषि योग्य क्षेत्र सर्वोत्तम, देखिए उत्तर का चयन करें। देखिए सर्वोत्तम उत्तर का मतलब जो उत्तर सबसे अच्छा हो सकता है यहाँ पर यही आपको बताना है। तो राज्य का कृषि योग्य क्षेत्र कितना है उसको बताना आपको, तो अड़तीस लाख हेक्टेयर, कितना? अड़तीस लाख हेक्टेयर यहाँ पर आपका सही जवाब होगा। चौवालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, झारखंड कृषि का प्रदर्शन है। तो ये जो है औसत यहाँ पर पूछा गया है झारखंड कृषि का, तो ये जो है आपका औसत के एकदम आसपास है, बराबर है। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फाइव नंबर, झारखंड में नकदी फसल के लिए प्रयुक्त जोते हुए क्षेत्र का हिस्सा है। तो ये जो है यहाँ पर देख सकते हो सर्वोत्तम उत्तर का चयन करें। तो काफ़ी कंफ्यूजन वाला परसेंट यहाँ जो दिया गया है, तो इसका जवाब आप खुद ही ढूंढें तो बेहतर होगा, लेकिन जैसे ही मुझे प्राप्त होता है मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। अगला क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर, मुख्यमंत्री रघुवर दास द्वारा प्रारंभ की गई सौभाग्य योजना का उद्देश्य झारखंड राज्य के आर पार सभी गांवों को उपलब्ध कराना है। क्या उपलब्ध कराना है? तो बिजली। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है, सौभाग्य योजना बिजली से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, लालकी घाटी के नाम से विख्यात चुल्लू पाटू पालू घाटी, देखिए क्या चुल्लू पालू घाटी इस जिले में स्थित है। ये कहाँ पर स्थित है आपका? रामगढ़ में। ऑप्शन नंबर ये आपका सही जवाब होगा। अड़तालीस नंबर देखिए, गलत जोड़े को पहचान करें। तो यहाँ पर बैद्यनाथ मंदिर देवघर सही है, तपोवन रामगढ़ ये आपका गलत है। ऑप्शन नंबर बी जो आपका है गलत है, ये आपका गुमला में, कहाँ देखिए तपोवन कहाँ दूसरे डिस्ट्रिक्ट में है, हल्दी घाटी मंदिर जो गुमला में है।
और जगन्नाथ मंदिर जो है रांची में है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए उनचालीस नंबर, तो देख सकते हैं यहाँ अभिलिखित वन क्षेत्र झारखंड के भौगोलिक क्षेत्र का निर्माण करता है। तो ये जो है उनतीस परसेंट, कितना उनतीस पॉइंट जो दिया गया आपका उनचास का जो बी ऑप्शन है उनतीस पॉइंट कितना इकसठ, उनतीस पॉइंट इकसठ या फिर बोल सकते हैं twenty nine point six one प्रतिशत जो है वन क्षेत्र झारखंड का है। अगला क्वेश्चन देखिए पचास नंबर का, झारखंड में वन कोटियाँ हैं, झारखंड में वन कोटियाँ हैं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है ये तीनों सही हैं, तो ये सभी आपका सही उत्तर होगा। तो अगर वीडियो आपका पसंद यहाँ पर आया होगा वीडियो अगर, तो वीडियो को निश्चित ही लाइक करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपके साथ आपके दोस्तों को भी यहाँ पर वीडियो का बेनिफिट हो सके। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।